अध्याई सत्रह आओ कहानी लिखे एक अंगूर खटे हैं एक लोमडी घूम रही थी उसने एक पेड़ पर लटकी अंगूर की बेल देखी अंगूर के गुच्छे बहुत उपर थे अंगूरों को देखकर लोमडी के मुँँ में पानी भराया अंगूरों को पाने के लिए लोमडी ने चलान लगाई लोमडी अंगूरों तक नहीं पहुँच पाई वहाँ निराश हो गई वहाई यह कहकर वहाँ से चली गई कि ये अंगूर खटे हैं इनके खाने से गला खराब हो जाएगा 2. नटखट चिंकी चिंकी एक गिलहरी थी वहाँ बहुत नटखट थी वहाँ चिडियों के बच्चों को डराती रहती थी उसे बेर खाने बहुत अच्छे लगते थे उसकी माँ डांट थी चिंकी ज्यादा बेर मत खाओ, खासी हो जाएगी पर भला चिंकी कब मानती एक दिन उसकी माँ बाहर गई चिंकी जट से बेर के पेड़ पर चड़ गई वहाँ ननहे ननहे दातों से बेर कुतर कुतर कर खाने लगी बेर खटे मीठे थे वहाँ बेर की गुठिया नीचे फैकती जा रही थी एक गुठली चिडिया के बच्चे को लगी वहाँ चिल्ला उठा एक गुठली चिंकी के गले में फंस गई चिंकी की सांस रुखने लगी तभी उसकी माँ आ गई वहाँ भी घबरा गई बंदर ने चिंकी की नाक में एक छोटा तिनका डाला चिंकी को जोर से छींक आई छींक से गुठली बाहर निकल गई सब तालिया बजाने लगे चिंकी अपनी मा से लिपट गई चिंकी बोली अब मैं किसी को तंग नहीं करूंगी अध्याई सत्रह आओ कहानी लिखे एक अंगूर खटे है एक लोमडी घूम रही थी उसने एक पेड़ पर लटकी अंगूर की बेल देखी अंगूर के गुच्छे बहुत उपर थे अंगूरों को देखकर लोमडी के मुँ में पानी भराया अंगूरों को पाने के लिए लोमडी ने चलान लगाई लोमडी अंगूरों तक नहीं पहुँच पाई वहाँ निराश हो गई वहाँ यह कहकर वहाँ से चली गई कि ये अंगूर खटते हैं इनके खाने से गला खराब हो जाएगा दो, नटखट चिंकी चिंकी एक गिलहरी थी वहाँ बहुत नटखट थी वहाँ चिडियों के बच्चों को डराती रहती थी उसे बेर खाने बहुत अच्छे लगते थे उसकी माँ डांटती चिंकी ज्यादा बेर मत खाओ, खासी हो जाएगी पर भला चिंकी कब मानती एक दिन उसकी माँ बाहर गई चिंकी जट से बेर के पेड़ पर चड़ गई वहाँ ननहे ननहे दातों से बेर कुतर कुतर कर खाने लगी बेर खटे मीठे थे वहाँ बेर की गुठिया नीचे फैकती जा रही थी एक गुठिली चिडिया के बच्चे को लगी वहाँ चिल्ला उठा एक गुठली चिंकी के गले में फंस गई चिंकी की सांस रुखने लगी तभी उसकी मा आ गई वह भी घबरा गई बंदर ने चिंकी की नाक में एक छोटा तिनका डाला चिंकी को जोर से छींक आई छींक से गुठली बाहर निकल गई सब तालिया बजाने लगे चिंकी अपनी मा से लिपट गई चिंकी बोली अब मैं किसी को तंग नहीं करूंगी अध्याई सत्रह आओ कहानी लिखे एक अंगूर खटे है एक लोमडी घूम रही थी उसने एक पेड पर लटकी अंगूर की बेल देखी अंगूर के गुच्छे बहुत उपर थे अंगूरों को देखकर लोमडी के मुँ में पानी भराया अंगूरों को पाने के लिए लोमडी ने चलान लगाई लोमडी अंगूरों तक नहीं पहुँच पाई वहाँ निराश हो गई वहाई यह कहकर वहाँ से चली गई कि ये अंगूर खट्ते हैं इनके खाने से गला खराब हो जाएगा 2. नटखट चिंकी चिंकी एक गिलहरी थी वहाँ बहुत नटखट थी वहाँ चिडियों के बच्चों को डराती रहती थी उसे बेर खाने बहुत अच्छे लगते थे उसकी माँ डांट थी चिंकी ज्यादा बेर मत खाओ, खासी हो जाएगी पर भला चिंकी कब मानती एक दिन उसकी माँ बाहर गई चिंकी जट से बेर के पेड़ पर चड़ गई वहाँ ननहे ननहे दातों से बेर कुतर कुतर कर खाने लगी बेर खटे मीठे थे वहाँ बेर की गुठलिया नीचे फैकती जा रही थी एक गुठली चिडिया के बच्चे को लगी वहाँ चिल्ला उठा एक गुठली चिंकी के गले में फंस गई चिंकी की सांस रुकने लगी तभी उसकी मा आ गई वह भी घबरा गई बंदर ने चिंकी की नाक में एक छोटा तिनका डाला चिंकी को जोर से छींक आई छींक से गुठली बाहर निकल गई सब तालिया बजाने लगे चिंकी अपनी मा से लिपट गई चिंकी बोली अब मैं किसी को तंग नहीं करूँगी अध्याई सत्रह आओ कहानी लिखे एक अंगूर खटे हैं एक लोमडी घूम रही थी उसने एक पेड़ पर लटकी अंगूर की बेल देखी अंगूर के गुच्छे बहुत उपर थे अंगूरो को देखकर लोमडी के मुँँ में पानी भराया अंगूरो को पाने के लिए